हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर अभी-अभी एक जो है अपडेट आई है, तो चलिए आपको बता दूं दोस्तों ये अपडेट रहने वाले हैं कोरोना से रिलेटेड। तो चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल अपडेट आज की। तो ये दोस्तों ये आप देख सकते हो 3 जून 2020 की ये दोपहर की ये अपडेट रहने वाली है। ऑफिशियल अपडेट ये रहती है। तो चलिए देख लेते हैं आज कितने यहाँ पर टोटल केसेस हो गए। तो 349 पर्सन पॉजिटिव फॉर कोविड नाइन्टीन, अभी तक के 349 पर्सन जो है पॉजिटिव हो चुके हैं कोविड नाइन्टीन से। और यहाँ पर देखते हैं कि कितने अभी एक्टिव केसेस हैं। तो दोस्तों एक्टिव केसेस की बात करें तो एक्टिव केसेस यहाँ पे 204 है, माइग्रेट जो हैं 4 हैं और रिकवर्ड यानी कि ठीक जो हुए हैं वो हैं 136 और डेथ 5 की। इन सभी को मिलाएं तो यहाँ पर 349 जो है टोटल पर्सन अभी तक के पॉजिटिव हुए हैं, ठीक है। और अभी तक एक्टिव जो करंट में एक्टिव है यानी कि इस टाइम कितने एक्टिव हैं वो हैं 204 और बाकी जो माइग्रेट हैं, रिकवर्ड हैं, डेथ ये हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ डिस्ट्रिक्ट वाइज आज इस रिपोर्ट में कितने जो हैं केसेस आए हैं हिमाचल में। तो ये अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है इस प्रकार से new cases since last bulletin में आप देख पाओगे। बिलासपुर में एक केस आया है, किन्नौर में 2 केस आए हैं, शिमला में एक आया है। तो टोटल जो है इस वाली जो ये रिपोर्ट है इसमें 4 न्यू केसेस दोस्तों यहाँ पर आए हैं। और एक्टिव केसेस किस डिस्ट्रिक्ट में कितने एक्टिव केसेस हैं, बिलासपुर में 11 हैं, चंबा में 13 हैं, हमीरपुर में 72 हैं, कांगड़ा में 56 हैं, किन्नौर में 2 हैं, कुल्लू में 1 है, मंडी में 5 हैं, शिमला में 8 हैं, सिरमौर में 1 है, सोलन में 18 हैं और ऊना में 17 केसेस हैं। इन सभी को मिलाएं तो कुल 204 केस जो हैं एक्टिव हैं। और अभी तक के टोटल केसेस जिनमें, अ, रिकवर्ड भी हैं, माइग्रेट भी हैं, डेथ भी हैं और एक्टिव केसेस भी हैं वो हैं तीन सौ उनचास, थ्री फोर्टी नाइन केसेस अभी तक हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों अभी तक की ये लेटेस्ट अपडेट है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.